आज जो property दिखाऊंगा मैं आपको वो है बिलकुल गाउं को touch जिसे safety की जरूद है जिसे गाउं के पास में property यह वण के लिए suitable है लैंड भी सस्ती है, रेड भी कम है, प्लॉट भी छोटा है, सुटेबल है, इलक्रिसिटी आई है, प्लॉट को चारो तरफ से कंपोंड किया हुआ है, सबसे पहले देखते हैं, प्लॉट, यह जो मेरे राइट साइड में आपको दिख रहा है, जिसे लोहे के पोल मारके, प्लॉट को रिसेल प्लॉट को रोड फ्रेंटेज बढ़ा है, तक्रीबल सो मीटर से बढ़ा रोड फ्रेंटेज है, प्लॉट के ज़स्ट सामने गाऊ है, तो सेफ्टी के लिए, सेक्यूरिटी के लिए एक अच्छी बात है, इलेक्टिसिटी का पोल प्लॉट के पास में ही आया हुआ है, वाटर कनेक्शन के लिए आपको यहाँ पे बावडी बोर्वेल करनी पड़ीगी, यह मेन इसका इंट्री गेट है, अभी गेट में तो लॉक किया हुआ है, मैं आपको बाहर से दिखाने का कोशिश करता हूँ और अंदर से भी, यह देखिए, जगह में इलेक्टिसिटी का पोल बाजू में आया हुआ है, तो आपको इलेक्टिसिटी के लिए ज्यादा मशगत करने की ज़रूद नहीं है, प्लॉट के पीछे ग्राम पंचेहत की पानी की टंकी है, यह जो जगह है यह पूरी तरीके से प्लाट है, छोटे-छोटे कुछ प्लांटेशन भी की हुए है, बड़ा आमका पेड प्लॉट के उस तरफ है, और इस तरीके से जहां तक मेरी स्कूटी खड़ी है, उसके सामने तक यह प्लॉट जाता है, प्लॉट का साइज है दोस्तों, 33 गुंठा, और जो की लोकेशन ह है, पाली आश्टेविनाइक गनपती मंदिर से साधर रंता 13-14 किलोमेटर की दूरी पे एक नेनवली करके गाउ आता है, उस नेनवली गाउ में यह प्रॉपर्टी है, आप गूगल पे इसे चेक कर सकते हैं, गाउ का लोकेशन डालने के बाद आपको डिस्टन समझ में पढ़ेगी, तो ऐसे ही नएने प्रपोजल देखने के लिए मेरा चानल सब्सक्राइब करिए, थैंक्यू